तो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में आप लोगों को Delhi police head constable ministerial जिसके वीडियोस पिछले दो तीन दिनों से मैं आप लोगों के इस चैनल पर डाल रहा हूं ताकि आप लोगों को उस वैकेंसी के रिगार्डिंग अवेयर कर सकूं, जिसका नोटिफिकेशन सेवनटीन्थ ऑफ मई को आने वाला है और जिसका एग्जामिनेशन सितंबर में होने वाला है। और मेरे अवेयर करने का रीज़न ये भी है because unawareness है और बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए। और जो जॉब प्रोफाइल मैंने बताई, एग्जाम पैटर्न, वो देख के तो आप सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, समझ ही समझ ही होंगे आप कि क्यों गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बट अभी सैलरी जब आप देखेंगे फिर तो कोई डाउट ही नहीं रहेगा कि क्यों आप लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है। यहाँ पर मैं फेक मोटिवेशन आपको नहीं दूंगा कि इतना सैलरी है तो आप बिल्कुल तैयारी कर लो, चाहे आप किसी भी लेवल पे हो। हाँ, अगर आप बेसिक भी थोड़ा सा भी कुछ आपने पढ़ रखा है तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर सकते, because अभी भी अगर हम देखें तो सितंबर में एग्ज़ाम है, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यानी एटलीस्ट फोर मंथ्स हमारे पास कंप्लीट हैं और ये इनफ होते हैं किसी भी गवर्नमेंट जॉब को क्रैक करने के लिए। ये ऐसा कोई सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम नहीं है कि आप नहीं चार महीने में नहीं क्रैक कर सकते हैं। लोग तो चार पाँच महीने में सिविल सर्विसेज भी क्रैक कर लेते हैं। ये तो दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम है, ये आप क्रैक कर सकते हैं। It is not an easy task. मैं फिर से आपको बता दूं कि इतना ईजी भी नहीं है because competition बहुत टफ है। ईजी भी नहीं है, इतना हार्ड भी नहीं है कि आप अचीव ना कर सकें। ठीक है, घुमा फिर आके मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको हंड्रेड परसेंट देना होगा अगर आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हो। बहुत सारे स्टूडेंट क्लासेस के रिगार्डिंग ही बोल रहे थे। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ ऐड कर दूँ कि जीके का जो सेक्शन है वो आप, जो मैं जीके बूस्टर डोज की क्लास मॉर्निंग में लेता हूँ, एट ए एम मॉर्निंग पे होती है आप लोगों की लाइव क्लास, वो आप बस डेली बेसिस पे करते रहिए। जीके में अगर आप कुछ भी नहीं किया है अपने आप, अगर आप स्टार्ट लेना चाहते हैं तो वो बेस्ट चीज़ है स्टार्ट लेने के लिए। क्यों? Because GK SSC के टर्म्स में अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे भी होंगे तो इतना वास्ट है कि आप थ्योरी से अगर करने जाओगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, उतना ज़्यादा आउटपुट निकलेगा नहीं, because SSC बहुत ही रैंडम क्वेश्चन पूछता है जीके के सेक्शन में। जहाँ हिस्ट्री है, हिस्ट्री अपने आप में तीन सेक्शन में बटा हुआ है, ज्योग्राफी, पॉलिटी, स्टैटिक, करंट, बहुत सारा बटा हुआ है। ठीक है, तो इस वजह से आप क्वेश्चंस के थ्रू जीके को अप्रोच करें, बजाय कि आप पूरा थ्योरी पढ़ रहे हैं बैठ के। ये सही अप्रोच है जीके के लिए। वैसे मैं अलग से एक इस पे वीडियो लाऊंगा, अभी इस वीडियो में तो सैलरी पे डिस्कस करते हैं, लेकिन मैं जीके के लिए इस वजह से आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ because काफ़ी सारे एयरफोर्स के जो स्टूडेंट्स उनके कॉल आते हैं कि सर जीके के लिए क्या करें। तो जीके के लिए कहाँ से हम थ्योरी पढ़ें? थ्योरी आपको नहीं पढ़ना है, वो उतना फ्रूटफुल नहीं रहेगा जितना फ्रूटफुल क्वेश्चंस रहेगा। तभी मैं आपको क्वेश्चंस करवाता हूँ डेली बेसिस पे, पाँच ज्योग्राफी के, पाँच पॉलिटी के, हिस्ट्री के, स्टैटिक के, करंट के, इसी ऐसे सारे पाँच पाँच क्वेश्चन लेके तीस क्वेश्चन अगर आप डेली करते रहते हो इनफ होगा। ठीक है, अब बाकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है जीके बूस्टर डोज टू पॉइंट ओ नाम से, वहाँ पे आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे तो आप उनको फिनिश अप कर सकते हो। और बाकी पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, स्टैटिक, इनके जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं एसएससी में पूछे गए, because SSC अपने प्रीवियस ईयर को रिपीट करता है, तो वो मैं आपको फर्दर वीडियोज़ में करवा दूंगा। पॉलिटी का मैंने करवा रखा है, अगर आप सर्च करोगे previous year SSC polity PARMAR SSC, अगर आप सर्च करोगे वीडियो मिल जाएगा, चार साढ़े चार घंटे का वीडियो है, पूरे पॉलिटी के क्वेश्चंस करवाएं, कॉपी लेके बैठो, उसको नोट डाउन कर लो। आपका पॉलिटी में आप देखना उस चार घंटे लेक्चर के अटेंड करने के बाद नोट्स बनाने और उनको रिवाइज़ करने के बाद, और उसके बाद आप कोई भी पॉलिटी का क्वेश्चन अटेंड करके देख लेना, ठीक है। अभी कुछ दिन में आपको ज्योग्राफी का मिल जाएगा, ऐसे ही मैं आपका एग्जाम तक एटलीस्ट वो करवा ही दूंगा, साइंस के तीनों, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के, स्टैटिक के, पूरा वो सब हो जाएगा। बाकी जी के बूस्टर डोज को फॉलो करते रहो, जी के लिए इनफ रहेगा। बाकी के लिए अगर जैसा मुझे आप लोगों का रिस्पॉन्स लगता है तो वो मैं आपका जल्दी क्लासेस स्टार्ट करवा दूंगा। बाकी इंग्लिश की भी फोर पी एम पे इवनिंग में क्लास होती है, सर आपका पुष्पेंद्र सर आपका एस पी बख्शी को सॉल्व करवा रहे हैं, और उस एस पी बख्शी से होगा क्या, और मुझे पता है कि बहुत लोग थोड़ा हो सकता है बोर भी हो रहे हो, लेकिन अगर आप बोर हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप दिल्ली पुलिस के लिए सीरियस नहीं है, ठीक है। क्योंकि ये मैं ऐसा तो है नहीं कि किसी और एग्जाम के लिए चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि आप में से काफ़ी लोग पूछते रहते हैं, इस वजह से मैंने आज इस चीज़ को बताना ज़रूरी समझा। फोर पी एम पे जी इंग्लिश की क्लास होती है, एस पी बख्शी को सर सॉल्व करवाते हैं। अगर आपका बेसिक कुछ भी नॉलेज है इंग्लिश में तो वो बुक के आप क्वेश्चंस को सॉल्व करें और उसके बाद उस लेक्चर को अटेंड करें, नहीं भी है तो भी उन लेक्चर्स को अटेंड करें। बेसिक आपका काफ़ी, क्योंकि एस पी बख्शी एक ऐसी बुक है इंग्लिश के लिए जो कि आप उसको अगर आपने पूरा सॉल्व कर लिया, आप चाहे किसी भी एग्जाम में बैठ जाओ, सी एच एस एल हो गया, एम टी एस हो गया, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल हो गया, दिल्ली पुलिस के और भी बहुत सारे कांस्टेबल का एग्जाम आने वाले, ड्राइवर का एग्जाम, कोई भी आप एग्जाम उठा के देख लेना, अगर आपने एस पी बख्शी कर लिया सारे एग्जाम क्रैक होंगे एक साथ, ठीक है। तो इसी वजह से टारगेट करके बस एस पी बख्शी को मैं सॉल्व करा रहा हूँ, पुष्पेंद्र सर आपका सॉल्व करा रहे हैं फोर पी एम पे, ठीक है। बाकी जी के बूस्टर डोज, बाकी मैथ्स और रीजनिंग की भी क्लास जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, जैसा आप लोगों का रिस्पॉन्स रहता है इन वीडियोस के प्रति वैसा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सैलरी को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है इस चीज़ को, एक तो वो जो आप लोगों को ट्रेनिंग के टाइम पे मिलती है और दूसरा जब आपकी कहीं पे पोस्टिंग हो जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट के बहुत सारे डाउट हैं कि पोस्टिंग क्या दिल्ली में ही होगी, क्या हम इस स्टेट से बिलोंग करते हैं, क्या हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बहुत सारे डाउट है। आप कमेंट में ड्रॉप कर देना, मैं फर्दर वीडियोस में उनको बता दूंगा, आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूं कि जो ट्रेनिंग के टाइम पे जो आपकी सैलरी है वो कम होगी एज़ कंपेयर टू जब आपकी पोस्टिंग हो जाएगी तब, ठीक है। तो पोस्टिंग हो जाएगी तो आपकी सैलरी बढ़ जाएगी और वो जो है आपको काफ़ी देख के सरप्राइज़ फील होगा और काफ़ी अच्छा फील होगा, ठीक है। पहले तो मैं आपको ट्रेनिंग के टाइम पे जो आपको सैलरी मिलेगी वो दिखाने वाला हूँ। जो अभी Salary स्लिप आप देख रहे हो ये ट्रेनिंग के टाइम वाली है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अभी। सबसे पहले तो है pay slip for the month of. तो यहाँ पे सबसे पहले तो मंथ लिखा होगा जिस मंथ के लिए ये आपकी पे स्लिप रहेगी, और उसके बाद यहाँ पे आपका सुनहरे अक्षरों में नाम लिखा जाएगा। तो बाकी आप मोटिवेशन के लिए इसको प्रिंट आउट निकलवा के यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हो, ठीक है, अगर आपको मोटिवेशन में थोड़ा सा डाउन फील हो रहा हो तो। और यहाँ पे फिर आपका डेजिग्नेशन लिखा हुआ है हेड कांस्टेबल Ministerial. फिर उसके बाद यहाँ पे पे लेवल लिखा हुआ है लेवल फोर, twenty five thousand five hundred से लेके एट्टी वन थाउजेंड हंड्रेड।
यहाँ पे पी I S number होता है। पी I S number एक तरह से आप बोल सकते हो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है ना, जिस तरह से वही होता है एक तरह से पी I S, जो कि आपके पूरी सर्विस के टाइम पे चेंज नहीं होता, ये एक यूनिक नंबर होता है जो कि एक तरह से कांस्टेंट रहेगा from the very beginning to the very last, जब आप रिटायर होगे तब तक। बेल्ट नंबर होता है जिस यूनिट में आप पोस्टेड होते हो वहाँ का एक पर्टिकुलर आपको नंबर दिया जाता है बेल्ट नंबर, और यह यूनिट टू यूनिट जो है आपका चेंज होता रहता है, ठीक है। फिर आते हैं अब मेन चीज़ पे, ड्यूज़ है यहाँ पे। सबसे पहले बेसिक पे आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ को मिलेगा। एच आर ए यानी कि होम रेंट अलाउंस आपको इस समय नहीं मिलेगा ट्रेनिंग के टाइम पे। डी ए की अगर बात करें, डियरनेस अलाउंस सात हज़ार एक सौ चालीस, ट्रांसपोर्ट अलाउंस इस टाइम पे आपको नहीं मिलेगा। राशन मनी आपको मिलेगी छत्तीस सौ छत्तीस, साइकिल अलाउंस मिलेगा एक सौ अस्सी। डिडक्शंस की बात कर लेते हैं, दो डिडक्शंस हैं यहाँ पे, एन पी एस है और ये C G E G I S, बड़ा लंबा चौड़ा सा है। ये क्या है तो नेशनल पेंशन स्कीम के थ्रू जो डिडक्शन होता है आपका तीन हज़ार दो सौ चौंसठ, और ये जो है आप किसी तरह की दुर्घटना हो जाती है आपके साथ में, हैपनिंग हो जाती है, तो उस केस में ये आपका कटता रहता है। और किसी दुर्घटना में मान लीजिए आप नहीं रहे तो फिर ये आपका जो फैमिली को अमाउंट मिलता है उसमें से सर्टेन अमाउंट जो यहाँ पे आपका कट हो रहा था ये भी जो है उसमें मिलता है। अगर सब कुछ सही रहता है तो फिर आपको ये आपके रिटायरमेंट के टाइम पे मिल जाती हैं, ठीक है। अगर हम देखें रिकवरीज़, तो दो तरह की यहाँ पे रिकवरीज़ है। D P W S C, D P W S क्या दिल्ली पुलिस वेलफेयर स्कीम के तहत दो सौ रुपये करते हैं, और ये मार्टायर फंड है टेन रुपीज़, ठीक है। अगर हम सब कुछ यहाँ पे नेट में कैलकुलेट करें तो आपका टोटल बैठता है छत्तीस हज़ार चार सौ छप्पन ड्यूज़, डिडक्शंस हैं तीन हज़ार दो सौ चौरानवे और आपकी रिकवरीज हैं दो सौ दस। नेट पेबल जो आपकी इनकम रहेगी that will be thirty two thousand nine hundred and fifty two during the training time. Around हम मान लें तैंतीस हज़ार आपकी सैलरी ट्रेनिंग के टाइम पे रहेगी नेट में, ठीक। और यहाँ पे एक स्टार मार्क लगा लो, स्टार मार्क इसलिए कि ये सैलरी आपको ट्रेनिंग के टाइम पे, जैसे आपकी ट्रेनिंग जब हो रही होगी तब आपको ये नहीं मिलेगी, आपकी जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तब एक साथ ही आपको फंड मिलता है। कभी-कभी तीन महीने में मिल जाता है, बट यूजुअली आपको जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है तब ये आपको मिलता है। ट्रेनिंग में आपको बता दूं कि आपकी अराउंड फोर टू फाइव मंथ्स की ट्रेनिंग टाइम पीरियड होता है, चार से पाँच महीने का। तो कभी-कभी तीन महीने में मिल जाती है अराउंड एक लाख के करीब, और कभी-कभी होता है कि आपको एक साथ मिलता है जब आपकी पूरी ट्रेनिंग का टाइम पीरियड कंप्लीट हो जाता है। तो ये पूरा तैंतीस हज़ार आपका नेट में सारा आपको एक साथ दिया जाता है। इतनी चीज़ क्लियर। अब आते हैं मेन मुद्दे की बात पे, जो है कि आपकी जब पोस्टिंग हो जाएगी तब आपको कितनी सैलरी मिलेगी। तो ये जो अभी आप सैलरी स्लिप देख रहे हो, भले इसमें हो सकता है कि आपको जो ज़्यादा कुछ डिफरेंस ना लग रहा हो, लेकिन अभी डिफरेंस आपको जब नेट सैलरी में आपको दिखाऊंगा तो वहाँ पे आपको ये फील होगा। और ये सैलरी स्लिप है जब आपकी पोस्टिंग हो जाएगी किसी यूनिट में तब जो आपको सैलरी मिलेगी उसकी ये पे स्लिप है। सेम चीज़ें, मंथ, आपका सुनहरा नाम, और यहाँ पे आपका P I S number, belt number, pay level लिखा हुआ है, डेजिग्नेशन आपका लिखा हुआ है। अब मेन आते हैं ड्यूज़ पे, तो यहाँ पे बेसिक पे आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ, एच आर ए यहाँ पे आपको मिलेगा छः हज़ार आठ सौ पिचासी, डियरनेस अलाउंस सात हज़ार एक सौ चालीस, ये यूजुअली बढ़ता रहता है, ठीक है। तो आप जब आप जाओगे, यानी कि जब इस वाली एग्ज़ाम में बैठोगे, फिर आपका सिलेक्शन होगा सारा कुछ, तो ये आपको बढ़ा हुआ ही प्रतीत होगा वहाँ पे, यानी कि जो अभी मैं दिखाने वाला हूँ सैलरी उससे ज़्यादा ही आपको मिलेगी। ट्रांसपोर्ट अलाउंस की अगर बात करें चार हज़ार छः सौ आठ, राशन मनी तीन हज़ार छः सौ छत्तीस, साइकिल अलाउंस एक सौ अस्सी, ये हो गया आपका पूरा। और ये टोटल मिलके बैठता है सैंतालीस हज़ार नौ सौ उनचास। रुक जाओ अभी, ये ड्यूज़ है आपका, ठीक है। अभी बात करते हैं डिडक्शन पे। N P S national pension scheme के तहत आपका तीन हज़ार दो सौ चौंसठ, और ये जो मिस हैपनिंग में आपको जो कटता है वो है तीस, मिस हैपनिंग के टाइम के लिए, ठीक है। अब आते हैं रिकवरीज पे, जो कि डी पी डब्ल्यू एस यानी दिल्ली पुलिस वेलफेयर स्कीम के अंडर दो सौ और मार्टायर फंड दस, ठीक। डिडक्शन एंड रिकवरीज की बात कर लें तीन हज़ार दो सौ चौरानवे और आपका रिकवरीज में दो सौ दस। नेट पेबल है आपकी इनकम चवालीस हज़ार चार सौ पैंतालीस, यानी four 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 four, एक अगर रुपए को अगर घटा दें तो इतने सारे फोर आपको मिलेंगे, नहीं चवालीस हज़ार चार सौ चवालीस। एंड अकॉर्डिंग टू मी, आप कमेंट में, मैं नहीं बताऊंगा आपको, आप कमेंट में बताइए कि क्या ये आपके लिए सरप्राइजिंग है, क्या ये आपको आपके अकॉर्डिंग कैसी है सैलरी है, कम है, ज़्यादा है, फिर नॉर्मल है, एवरेज। मेरे अकॉर्डिंग इस पोस्ट के लिए काफ़ी बढ़िया सैलरी है ये। आप भी अपने कमेंट में व्यूज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और कितने लोग इसको देख के अभी और मोटिवेटेड हैं। देखो मैं यहाँ पे कोई साधु संत तो है नहीं, मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि नहीं आप सैलरी देख के बिल्कुल मोटिवेटेड ना हो। मैं ये बोलूँगा कि आप सिर्फ सैलरी देख के मोटिवेटेड ना हो, और हाँ कि आप सैलरी देख के मोटिवेटेड भी हो, लेकिन सिर्फ सैलरी देख के मोटिवेटेड ना हो। आप में अगर हंड्रेड परसेंट आप देने के लिए तैयार हो तो बिल्कुल आप मोटिवेट हो और इसके लिए तैयारी भी करो, ठीक है। और बिल्कुल आप इसका प्रिंट आउट निकलवा के सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम पे हो सकेगा तो मैं इसको पोस्ट भी कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट इससे आप मोटिवेटेड हो और फर्दर प्रिपरेशन करो, ठीक है। और आप में से कितने लोग जो है अभी दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का फॉर्म भरने वाले हैं जो कि मई में आने वाला है और तैयारी इसकी स्टार्ट करने वाले हैं। बाकी इसकी तैयारी के लिए मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। जीके के लिए आपको booster dose two point O series morning eight A M पे चलती है, आठ बजे, वो फॉलो करनी है। फोर पी एम पे आपकी इंग्लिश की क्लास होती है। मैथमेटिक्स और रीजनिंग की क्लास आपके रिस्पांस पे डिपेंड करेगा, जैसा आप इनका इन वीडियोस के प्रति आपका रिस्पांस रहेगा उस हिसाब से। क्योंकि मुझे अगर अच्छे टीचर आप लोगों के लिए लाने हैं तो देखो मैं जो भी अगर करवाऊँगा तो आप लोगों को फ्री में ही कराऊँगा, उसके लिए मैं चार्ज नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये चार्ज नहीं कर रहा हूँ तो एटलीस्ट बदले में मुझे कुछ चाहिए, और वो है आप लोगों का रिस्पांस, कि कैसा आप लोगों का रिस्पांस रहता है, सिंपल, ठीक है। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर लें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के बीच में, because अगर आप एक यहाँ पे ग्रुप बनाते हैं, अपने फ्रेंड्स को मोटिवेट करते हैं, तो उससे बेटर और कुछ नहीं होगा। बिकॉज ग्रुप स्टडी आप करेंगे, अच्छे से प्रिपेयर करेंगे, तो ऐसा यूजुअली होता है कि सबका सिलेक्शन होता है, फिर एक का भी नहीं होता। तो इस वजह से जो ढंग के फ्रेंड्स हैं उनके बीच में वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो भी मोटिवेट हो और आप group study further carry on कर सकें। कोई डाउट है आपका तो आप कमेंट में ड्रॉप कर सकते हैं, मैं जैसे मैंने बताया कि फर्दर वीडियोज़ में आपका क्लियर कर दूंगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।